नमस्कार दोस्तों, मैं बिरजू कुमार, आप देख रहे हैं YouTube channel Maurya Guru academy पर सभी छात्रों का स्वागत है। दोस्तों, स्नातक पार्ट टू सत्रह दो हज़ार अठारह इक्कीस पार्ट टू का रिजल्ट दोस्तों जारी हो चुका है। रिजल्ट कैसे चेक करना है, लाइव प्रूफ आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर करना, लाइक करना दोस्तों, क्योंकि रिजल्ट मैं इस वीडियो में लाइव प्रूफ आपको दिखाने वाला हूँ। स्नातक पार्ट टू सत्रह दो हज़ार अठारह इक्कीस का रिजल्ट जारी हो चुका है। रिजल्ट कैसे चेक करना है, चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं। दोस्तों, यदि अगर आप अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप, फेसबुक ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन नहीं हुए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप क्लिक करके ज्वाइन हो जाना, क्योंकि पूरी इन्फॉर्मेशन ग्रुप में डाला जाता है। दोस्तों, वीडियो को देखने के बाद जो है लास्ट में आप ग्रुप से ज्वाइन हो जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक ऑलरेडी दे दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं B R A B U, जी हाँ दोस्तों, B R A B U university से स्नातक पार्ट टू सत्रह दो हज़ार अठारह इक्कीस का रिजल्ट दोस्तों जारी हो चुका है। आपको डायरेक्ट यहाँ पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि भी भीमराव भीम राव यूनिवर्सिटी के जरिए, जी हाँ दोस्तों, B R A B U university के जरिए हम इस चैनल पर अपडेट डालना स्टार्ट कर दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, B R A B U university के जितने भी छात्र हैं इस चैनल पर आपको पूरी अपडेट भी अपडेट यहाँ पर जो आप लोगों को नोटिफिकेशन है, इन्फॉर्मेशन है, देखने को मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि B R A B Bihar विश्वविद्यालय स्नातक पार्ट टू सत्रह दो हज़ार अठारह इक्कीस के जितने भी छात्र हैं पार्ट टू के परीक्षा दो हज़ार बीस का रिजल्ट विश्वविद्यालय वेबसाइट पर जारी किया जा रहा है। छात्रों को अंक पत्र डाउनलोड करने की भी सुविधा दी गई है, यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, अब दोस्तों स्नातक पार्ट टू का रिजल्ट कल सुबह दस बजे तक जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, स्नातक पार्ट टू का रिजल्ट जो है कल सुबह दस बजे तक जो है आप लोगों को जारी हो जाएगा और आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें जो है बताई जा रही है। डाउनलोड अंक पत्र में किसी प्रकार की त्रुटि दृष्टिगत होने पर छात्र संबंधित कागजातों के साथ संबंधित महाविद्यालय के प्रधानाचार्य के पास जमा करेंगे। अगर किसी भी तरह के अंक पत्र में आपके, जैसे कि अगर लगता है कि आपका गलती हुआ है, किसी भी तरह का त्रुटि हुआ है, तो संबंधित अपने कागजातों के साथ महाविद्यालय में जमा कर दीजिएगा। प्रधानाचार्य अपने महाविद्यालय में प्राप्त आवेदनों को एकत्रित, जी हाँ दोस्तों, एकत्रित कर आवेदन के साथ संकलन अभिलेखों को जांच कर सत्यापित करते हुए समेकित विवरण, जी हाँ दोस्तों, विवरण के साथ विश्वविद्यालय परीक्षा विभाग में विशेष दूत के द्वारा भेजना सुनिश्चित करेंगे। यह बड़ी खबर है। लंबित परीक्षा परिणामों के संबंध में छात्रों को निर्देश दिया जाता है कि लंबित परीक्षा फल में सुधार कर सुधार के लिए परीक्षा फल प्रकाशित होने की तिथि पंद्रह दिनों के अंदर अपना आवेदन, जी हाँ दोस्तों, महाविद्यालय में जमा करेंगे। इस अवधि में कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। एक से तीन माह के अंदर पेंडिंग सुधार के लिए आवेदन दिए जाने वाले सौ रुपये, एक सौ देख सकते हैं, एक सौ रुपये तीन महीने से छः महीने के अंदर परिणाम सुधार के लिए दिए गए आवेदन पर दो सौ रुपये और यहाँ पर दे, दे मतलब देना होगा। ठीक है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि छः महीने के बाद पेंडिंग का आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा।
ये बड़ी खबर है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि B R A B U B R A B U university से रिलेटेड इस चैनल पर अपडेट आपको मिलना स्टार्ट हो गया है। सभी छात्रों को बता दीजिए। संबंधित प्रधानाचार्यों से अनुरोध है कि उपयुक्त व्यवस्था का अनुपालन अपने महाविद्यालय के स्तर पर सुनिश्चित करेंगे। किसी भी परिस्थितियों में छात्रों का आवेदन अग्रसारित कर छात्र के माध्यम से विश्वविद्यालय में नहीं भेजा जाए। छात्र हित को स्वच्छ, जैसे कि इसमें बताया जा रहा है कि प्राथमिकताएँ देते हुए परीक्षा फल से संबंधित समस्याओं का समाधान प्रधानाचार्य अपने स्तर से करना सुनिश्चित करेंगे। विश्वविद्यालय में छात्रों का सीधा आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। दोस्तों आप देखिए यहाँ पर जो लिंक है एक्टिव होने में कल सुबह दस बजे तक आप लोगों का लिंक एक्टिव हो जाएगा, जिसको मैं आप लोगों को लिंक चेक करके भी बता दूंगा और लिंक भी बता दूंगा कैसे आपको चेक करना है। तो दोस्तों आप लोग कल सुबह यानी आज भर रात भर वेट कर लीजिए, कल सुबह जो है आप लोगों का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, जिसके माध्यम से मैं आपको बता दूंगा कैसे आपको रिजल्ट चेक करना है। तो दोस्तों आप लोगों के लिए खबर कैसी रही कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और सभी भाई को बता देना कि B R A B U university से रिलेटेड आपको इस चैनल पर अपडेट मिलना शुरू हो गया है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, WhatsApp group, Telegram group, Facebook group का ज्वाइन हो जाओ फटाफट सभी छात्र। और दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन कैसी रही कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।